जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, नॉर्मली ज्ञान सर, स्मॉल लेटर में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, हिस्ट्री के एक और मोस्ट एक्सपेक्टेड 500 क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, उसकी ये सीरीज़ है, प्लेलिस्ट पूरी बन गई है, आठ लेक्चर में पढ़ा चुका हूँ। आज अपने नौवें लेक्चर पे बढ़ेंगे तो क्वेश्चन 91 से शुरू होगा आज अपना। कह रहे साइमन कमीशन के संबंध में भारतीय प्रतिक्रिया के साथ निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा कथन गलत है, ठीक है। Consider the following statement with regard to Indian response to the Simon Commission. Congress ने साइमन कमीशन के बहिष्कार का आह्वान किया था। जिन्ना के नेतृत्व में हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग के बहुमत गुट ने साइमन कमीशन का समर्थन किया था। पंजाब में संघवादियों और दक्षिण में जस्टिस पार्टी ने आयोग के बहिष्कार का फैसला नहीं किया था। इंग्लिश में देखें, Congress called for boycott of Simon Commission. Hindu Mahasabha and the majority faction of Muslim League under Jinnah supported the Simon Commission. Unionist in Punjab and the Justice Party in the South decided not to boycott the commission. Which statement is incorrect? देखिए यहाँ पे गलत साफ साफ दिख रहा है कि हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग के बहुमत गुट ने साइमन कमीशन का समर्थन किया, ये गलत है। साइमन कमीशन का समर्थन किसी ने नहीं किया था क्योंकि सारे वाइट मेंबर थे, इंडियंस को लिया नहीं गया था, है ना। बाकी ये सही है, कांग्रेस ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया, पंजाब में भी जस्टिस पार्टी ने भी बहिष्कार, मतलब इन्होंने बहिष्कार का फैसला नहीं लिया था, जो यूनियनिस्ट थे पंजाब में और जस्टिस पार्टी थी जो साउथ में, not to boycott the commission, ठीक है। पहला तीसरा सही है, दूसरा गलत हो जाएगा, तो यानी स्टेटमेंट टू रॉन्ग है। अगला है डॉक्टर अंबेडकर के संबंध में निम्नलिखित कथन में सही क्या है ये बताना है। डॉक्टर अंबेडकर को बॉम्बे विधानसभा द्वारा साइमन कमीशन के साथ काम करने के लिए नियुक्त किया गया था। उन्होंने कमीशन के सामने सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के लिए तर्क दिया था। उन्होंने तर्क दिया कि अवसादग्रस्त वर्गों और हिंदू समुदाय के बीच कोई संबंध नहीं है। इंग्लिश में देखें तो doctor Ambedkar was appointed by Bombay Legislative Council to work with commission. He argued for universal adult franchise in the front of commission. He argued that there is no link between the depressed class and the Hindu community. कौन सा सही है? तो दोस्तों ये तीनों स्टेटमेंट अंबेडकर जी के बारे में सही है, तीनों ही, ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी स्टेटमेंट है।
अगले प्रश्न में चलते हैं। फिर से साइमन कमीशन पर बेस सवाल है। साइमन कमीशन की निम्नलिखित में से कौन सी सिफारिशें हैं? भारत में सार्वभौमिक मताधिकार होना चाहिए। ब्रिटिश काउंसिल और देसी रियासतों के प्रतिनिधियों सहित ग्रेटर इंडिया की परमा नहीं परामर्शदात्री की परिषद की स्थापना की जानी चाहिए। बर्मा और सिंध को अलग करने का प्रस्ताव, ठीक है। इंग्लिश में देखें तो there was to be a universal adult franchise in India. Consultative Council of Greater India should be established, including representative of both British provinces and princely state. It proposed for separation of Burma and Sindh. तो देखिए यहाँ पे पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि कोई भी यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की सार्वभौमिक मताधिकार की बात नहीं हुई थी। दो और तीन स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएंगे, ठीक है। बर्मा को सेपरेट और सिंध को सेपरेट करने की बात करी गई थी, ये ठीक है। दो और तीन सही है। अगला है निम्नलिखित में से जिन्ना के चौदह सूत्रों का हिस्सा कौन सा नहीं था? Which of the following were not a part of fourteen points of Jinnah? पहला, प्रांतों के लिए अवशिष्ट शक्तियों के साथ संघीय संविधान, केंद्रीय विधायिका में एक तिहाई मुस्लिम प्रतिनिधित्व, अलग निर्वाचक मंडल, केंद्रों या प्रांतों में किसी भी मंत्रिमंडल में आधे मुसलमान होंगे। Federal constitution constitution with residual power to provinces, one third Muslim representation in central legislature, separate electorate, in any cabinet at the centre और in the provinces one half to be Muslim. तो यहाँ पे दोस्तों ये चौथा पॉइंट जो है ये गलत है। और दोस्तों 14 पॉइंट जिन्ना के आपको याद करने चाहिए, आपके मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट सवाल बीपीएससी में पूछ सकता है, एक्सप्लेन 14 पॉइंट्स ऑफ जिन्ना। तो आपको 14 पॉइंट्स जिन्ना के पता होने चाहिए जो उन्होंने रखे थे, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी बीपीएससी के लिए कंप्लीट आप प्रिपरेशन कर सकते हो हमारे पेड ग्रुप से जुड़ के, चाहे 2025 की तैयारी कर रहे हो, 2024 के मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हो, एकदम सटीक स्ट्रेटेजिक वे में जितने नोट्स आपको दिए जाएंगे मेंस के सिर्फ उतना ही पढ़ के लगातार आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कराएंगे हम आपको, ताकि आप मेंस को हर हाल में क्रैक कर सकें। कैसे आंसर लिखना है सब कुछ सिखाया जाएगा एकदम शुरुआत से। तो आप इन नंबरों से जोड़ सकते हैं हमसे। अगला सवाल देखें, कह रहे हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। मुस्लिम लीग नेहरू रिपोर्ट के खिलाफ थी, हिंदू महासभा ने नेहरू की रिपोर्ट का समर्थन किया, इंडिया लीग के लिए स्वतंत्रता की स्थापना जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस द्वारा की गई थी। इंग्लिश में अगर देखें तो Muslim League was against the Nehru report, Hindu Mahasabha supported the Nehru report, Independence for India League was established by Jawaharlal Nehru and Supreme Subhash Chandra Bose. कौन सा स्टेटमेंट सही? तो देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए सही कौन सा है तो इसमें से आपको पहला और तीसरा सही मिल जाए, क्योंकि हिंदू महासभा सपोर्टेड नेहरू रिपोर्ट ये गलत है। अब हिंदू महासभा है, मुस्लिम लीग है, इन सिख संप्रदाय है, ये सब नेहरू रिपोर्ट से कुछ नहीं थे, ठीक है, याद रखिएगा इसको। बाकी पहला और तीसरा बिल्कुल सही है।
ये डिटेल में दोस्तों मॉडर्न हिस्ट्री, आपको मॉडर्न हिस्ट्री देखिए डिटेल में पढ़नी पड़ेगी, तभी जाके आप मेंस में आंसर राइटिंग कर पाएंगे। और एनालिटिकल कॉन्सेप्ट को आपको अगर पकड़ना है तो आपको पहले डिटेल में उसको पढ़ना होगा। बीपीएससी का स्टडी मटेरियल आप ले सकते हैं हमारे पेड ग्रुप से दोस्तों, है ना। तो अच्छे से उसको पढ़ोगे डिटेल में हिस्ट्री, चाहे जिस बुक से आप पढ़ रहे हो, आपको डिटेल में उसको पढ़ना पड़ेगा, तभी आप बीपीएससी क्रैक कर पाओगे। अब इसको जैसे क्रोनोलॉजी में लगाना है, केंद्रीय विधानसभा में बम कब फटा, काकोरी ट्रेन डकैती, चटगांव शास्त्रागार छापा, साइमन कमीशन का आगमन, ठीक है। इसको आपको क्रोनोलॉजी में सेट करना है। तो देखिए काकोरी ट्रेन डकैती अगर आपको पता हो तो इसको अब तो नाम बदल दिया गया था, काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया था डकैती की जगह। ये अगस्त में हुई थी 1925 में, ठीक है, अगस्त 1925। केंद्रीय विधानसभा में बम कब फेंका गया था? उन्नीस सौ उनतीस में अप्रैल में फेंका गया था भैया, भगत सिंह इन्वॉल्व थे इसमें। चटगांव शास्त्रागार छापे की अगर बात करें तो चटगांव शास्त्रागार छापा कब पड़ा था? अप्रैल 1930 में पड़ा था भैया। कब पड़ा था? अप्रैल 1930 में। सूर्य सेन वगैरह थे इसमें। साइमन कमीशन का आगमन ये हम लोग देख चुके हैं, 1927 को हुआ था, ठीक है। यानी सही क्रोनोलॉजी अगर आप बनाना चाहोगे तो क्या बन जाएगी इसमें सही क्रोनोलॉजी? ये बन जाएगी दो एक चार तीन। क्या बन जाएगी? दो एक चार तीन, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा इसमें, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र उन्नीस सौ उनतीस में इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा सही है, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो उन्नीस सौ उनतीस का सेशन हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर सत्र ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के लक्ष्य के रूप में पूर्ण स्वराज को अपनाया, सविनय अवज्ञा का कार्यक्रम शुरू करना, गोलमेज सम्मेलन की चर्चा, ठीक है। इंग्लिश में देखो तो Purna Swaraj was as a goal of INC declare हुआ लाहौर सेशन में, लॉन्च ऑफ सिविल डिसोबीडियंस और boycott of round table conference, कौन सा सही है? तो देखिए जो लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू के अध्यक्षता में, उन्होंने आपको पता होगा पूर्ण स्वराज गोल डिक्लेयर करा और छब्बीस जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर झंडा भी फहराया था, इसलिए छब्बीस जनवरी भी हम लोग मनाते हैं, तो ये भी सही है। सिविल डिसोबीडियंस लॉन्च करा और बायकॉट करा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को, क्योंकि उससे कुछ हासिल नहीं हो रहा था, ठीक है। मतलब ये लोग कर रहे थे, बट बाद में फिर गांधी जी सेकेंड बायकॉट जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है उसको अटेंड करते हैं लॉर्ड इरविन पैक्ट के द्वारा, ठीक है। और जो अंबेडकर जी थे वो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, मोहम्मद अली जिन्ना भी दूसरी में ही जाते हैं, ठीक है। यानी पहला, दूसरा, तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है इसमें, तीनों ही स्टेटमेंट। अपने अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अट्ठानवे नंबर क्या कह रहा है? राष्ट्रीय नेताओं द्वारा 1932 के सांप्रदायिक पुरस्कार के विरोध के क्या कारण थे? What was the reason for the opposition of communal award of 1932 by national leaders? अलग अल्पसंख्यक के आधार पर चुने जाने वाले विधानसभाओं में प्रत्येक अल्पसंख्यक को कई सीटों के लिए आवंटित पुरस्कार। अवार्ड ने डिप्रेस क्लासेस को अल्पसंख्यक समुदाय घोषित किया। कौन सा सही?
The communal award allotted to each minority a number of seats in the legislature to be elected on the basis of separate electorate. Award declare depressed classes to be a minority community. ठीक है, कौन सा सही इसमें? दोनों ही बिल्कुल सही है दोस्तों। अब आपको बताऊं, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म में मुस्लिम के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट तो आया ही था, इन्होंने और इसको बढ़ा के देखिए 1932 में डिप्रेस क्लास को भी दे दिया, मतलब जो एस सी एस टी उनके लिए भी, जिसको लेके बाद में 1932 में पूना पैक्ट भी साइन होगा महात्मा गांधी का अंबेडकर जी के साथ, है ना। तो फिर बाद में रिजर्वेशन की डिमांड हो कि यार ऐसे ही सोसाइटी डिवाइड हिंदू मुस्लिम है और डिवाइड करे दे रहे हो तुम, ये मत करो मेरी जान। तो ये दोनों ही सही है। 99 कह रहा है सुभाष चंद्र बोस के संबंध में निम्नलिखित कथन दिए हुए हैं, उसमें बताना है कौन सा कथन गलत है। ठीक है, वे सविनय अवज्ञा आंदोलन के निलंबन के पक्ष में थे। He was in favour of suspension of civil disobedience movement. वे 1931 में गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने के खिलाफ थे। उन्होंने 1930 में नमक सत्याग्रह आंदोलन में भाग नहीं लिया था। तो इसमें से कौन सा गलत है? देखिए, अगर देखें हम गलत की बात करें तो पहली चीज़ तो पहले ही गलत है कि वह सविनय अवज्ञा आंदोलन के निलंबन के पक्ष में थे, नहीं, वो सविनय अवज्ञा आंदोलन के पक्ष में नहीं थे। दूसरी बात करें अगर गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने के खिलाफ थे, ये सही स्टेटमेंट है। और दूसरा, उन्होंने 1930 में नमक सत्याग्रह आंदोलन में भाग नहीं लिया था, ये गलत है, क्योंकि इन्होंने पार्टिसिपेट इसमें करा था भैया सॉल्ट सत्याग्रह में, सिविल डिसोबीडिएंस मूवमेंट में। तो पहला और ती, तीसरा जो स्टेटमेंट है ये गलत हो जाता है, दूसरा सही है, ठीक है, और इसमें गलत पूछ रहा है तो ये हो जाएगा ए आंसर। चलते हैं अपने 100 क्वेश्चन की तरफ। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की शुरुआत 1934 में हुई थी, किसने करी थी भैया? सही कोड पहचानना है। Congress Socialist Party was started in 1934 by B R Ambedkar, A N Dev, J P Narayan या जगजीवन राम, इनमें से किसने किसने करी थी? तो देखिए, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की जो 1934 में स्थापना हुई थी, ये आपके ए एन देव जी हैं, एक ये शामिल थे इसमें, और जे पी नारायण, इन लोगों ने मिलकर करी थी। A N Dev, J P Narayan. और ए एन देव का फुल फॉर्म अगर दे दे, मतलब पूरा नाम दे दे तो भी पहचान लेना, आचार्य नरेंद्र देव है। जे पी नारायण, और भी अगर बात करें तो मन-, राम मनोहर लोहिया भी इसमें शामिल थे, ठीक है, याद रखिएगा ये सब। तो यानी इसका सही आंसर हो जाएगा 2 और 3। तो ये था दोस्तों आज का लेक्चर। तो देख रहे हो अच्छे से डिटेल में आपको ये दिया हुआ है, ऐसे ही आपको और क्वेश्चंस मैं पूरे 500 करा दूंगा, पूरी आपकी मॉडर्न हिस्ट्री रिवाइज हो जाएगी दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, प्लीज़ इसको लगातार फॉलो करिए। अगर आप कोई और भी 500 है मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू देखना चाहते हैं किसी सब्जेक्ट के, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं वो सीरीज़ आपके लिए चला दूंगा स्पेशली।